हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो शाम का टाइम है तो आज हम बनाने जा रहे हैं आलू और बैंगन की सब्ज़ी। तो जहाँ पर हम सबसे पहले बैंगन काट लेते हैं। तो बैंगन हमने काट लिए हैं तो जहाँ पर हमने चार आलू लिए हैं तो आलू को हम छील लेते हैं। तो आलूओं को हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। सब्ज़ी को काटने के बाद ही हम सब्ज़ी को अच्छी तरह से वॉश करेंगे। तो जहाँ पर हमने आलू काट लिए हैं तो अदरक को, को भी काट लेते हैं। तो आइए चलते हैं फ्रेंड्स गैस की तरफ़ तो सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में ऑयल डाल लेते हैं। तो सब्ज़ी को हमने अच्छी तरह से धो लिया है। तो जहाँ पर हमने टमाटर, अदरक, प्याज और हरी मिर्च रखी है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम प्याज और अदरक डाल लेते हैं। टमाटर ऐड कर देंगे। अब थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे सबसे पहले। नमक पहले ऐड करने से जो तड़का है वो जल्दी भुन जाता है। इसके बाद हम ऐड करेंगे हरी मिर्च। अब ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ी लाल मिर्च और देगी मिर्च। मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम बैंगन और आलू।
तो सब्ज़ी को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और पानी ऐड करके ढक्कन दे के पकाएँगे। तो जहाँ पर हमने चावल का पानी रखा और चावल को हमने धो लिया है तो सब्ज़ी को एक बार चेक कर लेते हैं। तो सब्ज़ी अभी कच्ची है फ्रेंड्स, सब्ज़ी बन रही है। इसे दोबारा ढक देंगे। तो बर्तन साफ़ कर लेते हैं। तो बर्तन हमने साफ़ कर लिए हैं। दोबारा सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। अभी थोड़ी देर और सब्ज़ी को पकाएँगे। तो चावल का पानी गर्म हो चुका है, अब चावल ऐड कर देंगे। तो सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। तो जहाँ पर सब्ज़ी बन चुकी है, अब इसमें हरा धनिया ऐड कर देंगे। तो गैस को बंद कर देते हैं। तो चावल को भी निचोड़ लेते हैं। तो चावल को हमने निचोड़ लिया है। तो फ्रेंड्स, खाना सर्व कर देते हैं। तो आपको मेरी आलू बैंगन की सब्ज़ी की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता दी दोस्तों, गुड नाइट।